बच्चों, आज इस लेक्चर में हम क्लास 11 का नया सिलेबस मैथमेटिक्स का शुरू करने जा रहे हैं। तो क्लास 11 का जो मैथ्स हम यहाँ पर देखने वाले हैं ये हमारा 2024 से आगे के लिए है, यानी ऐसे कह सकते हैं 2024-25 में जो अभी बच्चे आ, क्लास ट्वेल्थ में एलेवेंथ में गए हैं उन लोगों के लिए ये फ़ायदेमंद रहेगा, उन लोगों के लिए ये हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यहाँ पर ये हमारा जो सिलेबस है क्लास 11 का उर्दू मीडियम का हम यहाँ पर लेने वाले हैं और ये ग्यारहवीं जमात के लिए हम ले रहे हैं। तो बच्चों जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सारी चीज़ें मैंने स्क्रीन पर दे रखा हूँ। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जैसे आपको पता है क्लास 11 का फिजिक्स का एक चैप्टर भी मैंने आपको भेजा हूँ यूट्यूब के ऊपर। क्लास 11 का जो एक लेक्चर मैंने भेजा हूँ वो जो है NEET वाले बच्चे भी उसको रेफर कर सकते हैं, पढ़ देख सकते हैं, जो क्लास 11 में है वो भी देख सकते हैं और क्लास 12 में जो बच्चे हैं वो भी बेसिक के लिए उसको देख सकते हैं। तो ये जितने भी मेरे वीडियोस लेक्चर आ रहे हैं क्लास 11 के खास तौर से, ये सभी लोग देखिए, जो क्लास 11 में है वो भी और क्लास 12 में है वो भी, सभी के लिए साबित हेल्पफुल साबित रहेगा। तो यहाँ पर आज का जो हमारा सिलेबस है हम यहाँ पर जो शुरू करने जा रहे हैं वो ग्यारहवीं जमात के लिए है और यहाँ पर मैंने अपने नंबर दे रखा हूँ जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करें सिलेबस हमारा जो है उसके अंदर हम क्या क्या देखने वाले हैं। तो जैसे आपको स्क्रीन पर दिख रहा है यहाँ पर ये क्लास जो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं, मैथमेटिक्स जो है क्लास 11 में उसके दो पार्ट्स है, पार्ट वन है और एक पार्ट टू है। तो पार्ट टू जो है हमारा अभी जो हम शुरू कर रहे हैं करने वाले हैं, पार्ट टू से मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ। पार्ट वन से भी कर सकते थे लेकिन मैं पार्ट टू जो आसान आसान चैप्टर है पहले मैं आपको वो समझा के दूंगा, फिर हम वो भी आगे बढ़ेंगे उसकी तरफ। तो हम जो है मैथमेटिक्स का पार्ट टू स्टार्ट कर रहे हैं। ये हमारा इंग्लिश मीडियम का टेक्स्ट बुक का PDF, जो PDF को हमारा जो इंग्लिश मीडियम का बुक्स होता है ना मैथमेटिक्स का, वो इसका PDF बोलो या फिर आपकी जो बुक्स है वो ऐसे कवर दिखता है उसका, यहाँ पर लिखा हुआ है पार्ट टू। पार्ट टू का जो आपका सिलेबस है उसके अंदर आपको इतने सारे चैप्टर्स है जो ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं। जैसे सबसे पहला यहाँ पर जो हम चैप्टर देखने वाले हैं वो है कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर को उर्दू में कहते हैं पेचीदा आदाद। उर्दू में इसको हम अभी मैं बताऊंगा अभी आपको, क्योंकि हमारा सिलेबस है, कंटेंट मैंने आप लोगों को बता दिया हूँ। ये वाले जो कंटेंट है ये हमारा इस तरीके से पार्ट टू का है। पार्ट वन का जब हम शुरू करेंगे तो पार्ट वन का भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो स्किप ना करें। डियर स्टूडेंट्स, क्लास 11 का उर्दू मीडियम का कंटेंट मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अभी जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में गए हैं उन लोगों के लिए एक स्पेशल समर ऑफर है। हम चाहते हैं क्लास 11 के बच्चे ये मैसेज को आपके क्लास 12 के जो फ्रेंड है और सीनियर है उन तक फॉरवर्ड करें। क्लास 12 साइंस के बच्चों के लिए स्पेशल ऑफर है जिसमें बच्चों को फिजिक्स के साथ मैथ्स, केमिस्ट्री के साथ बायोलॉजी फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। ये ऑफर बच्चों को 30 जून 2024 तक के, के लिए है। इस ऑफर में बच्चों को HD recorded videos lecture, और डाइजेस्ट की कंप्लीट नोट्स स्टडी PDF के शक्ल में दी जा रही है। बच्चे इस ज़ेरो इसे ज़ेरॉक्स या प्रिंट निकलवा सकते हैं। ये ऑफ़र बच्चों को 500 रुपीज़ में दिया जा रहा है। अगर ज़्यादा बच्चे भी इसे ज्वाइन करते हैं तो हर बच्चे को 500 रुपीज़ में चारों सब्जेक्ट भी दिए जाएंगे, अगर ज़्यादा बच्चे उसे ज्वाइन कर रहे हैं। और जो बच्चे क्लास 11th में है वो उन लोगों के लिए वीडियोस लेक्चर अभी और भी आते रहेंगे। तो आप अपने फ्रेंड्स को ये मैसेज को हमारे शेयर कीजिए जो क्लास ट्वेल्थ में है। अगर कोई दिक्कत आती है तो नीचे हमारा नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर हमें कांटेक्ट कीजिए। अब ये हो गया हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर का कंटेंट। अभी ये आप लोग यहाँ पर देख ही पा रहे हैं, इसलिए हमें आगे यहाँ पर मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ। उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो हमारा ये है चैप्टर का नाम कॉम्प्लेक्स नंबर, उर्दू में इसको कहते हैं, यहाँ पर इंग्लिश में ही लिखा हो कॉम्प्लेक्स नंबर, लेकिन उर्दू में इसको कहते हैं पेचीदा आदत। आप याद उसको इंग्लिश में भी रखिए, उर्दू में भी रखिए, इंग्लिश में रखोगे तो बेहतर रहेगा। कॉम्प्लेक्स नंबर जैसे कि आपको मैंने बताया था क्लास 11 का जो हमने फिजिक्स शुरू किया है उसकी भी PDF जो है वो जो चैप्टर 1 है 2024-25 के लिए जो चैप्टर 1 का पहला लेक्चर आया है उसकी जो PDF है वो उसका डिस्क्रिप्शन जो है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन और वीडियो का कमेंट सेक्शन जो है वहां पर उसका मैंने लिंक दे दिया, वहां से जाकर आप उसकी PDF देख सकते हैं, नोट्स देख सकते हैं। उसी तरह इसकी भी जो नोट्स है आपको आ, इसकी जो नोट्स है इसी लेक्चर के जो डिस्क्रिप्शन रहेगा, वीडियो का डिस्क्रिप्शन और वीडियो का कमेंट बॉक्स जो है वहां पर आपको मैं इसका लिंक डाल दूंगा PDF का, आप वहां से जाकर इसका नोट्स का जो PDF है वो डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे बच्चों का कहना होता है सर हमें ऑनलाइन के साथ में ऑफलाइन में भी इसको समझना है। तो ऑफलाइन के लिए अगर इंटरेस्टेड है आप लोग तो आप मुझसे मेरे नंबर जो मैंने नंबर शुरू में दिया था उस पर आप मुझसे ताल्लुक कीजिए, कॉन्टैक्ट कीजिए, इंशाल्लाह आप लोगों को फायदा होगा। जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जितना अच्छा ये आपको ऑनलाइन में दिख रहा है, हो सकता है उससे अच्छा आपको ये ऑफलाइन में दिखे, क्योंकि आप अपनी आंखों से देखोगे सारी चीजों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमारा जैसे कॉम्प्लेक्स नंबर शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा पहले बेसिक आइडिया देता हूँ रियल नंबर का, हकीकी आदाद। हकीकी आदाद जो है ये आपको क्लास 11th में हुआ है, सॉरी क्लास 10 तक के आपने 10वीं क्लास तक के हकीकी आदाद क्या होते हैं ये आपने देखा है। हकीकी आदाद हम कहते हैं किसको है, जैसे अगर हकीकी या फिर हम इसको कह सकते हैं इंग्लिश में कहते हैं इसको रियल नंबर और उर्दू में कहते हैं हकीकी। तो क्या होते हैं ये नंबर, कौन से नंबर को हम कहते हैं, ये सारी चीजें मैं आपको बेसिक आइडिया देता हूँ।
तो जैसे मैं आपको बता रहा था रियल नंबर क्या होते हैं, हकीकी आदाद, उसके बारे में बता देता हूँ। आप लोगों को नंबर के बारे में तो पता ही है। जैसे हमारे सबसे पहले जो नंबर आते हैं, कौन से नंबर से हम शुरुआत करते हैं, नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर कौन से नंबर होते हैं? जैसे नेचुरल नंबर के बारे, बारे में अगर मैं आपको बोलूँ तो एक से लेकर जो हम पॉजिटिव नंबर लेते हैं ना, एक दो तीन चार ऐसे, तो एक से लेकर लामहदूद तक के एक दो तीन चार करके जो हमारा सेट होता है, इन्हें नेचुरल नंबर कहते हैं। नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं जो हमारे जीरो से बड़े होते हैं। उसके बाद होल नंबर आता है जिसके अंदर हम जीरो भी रखते हैं, सिफर भी रखते हैं। उसके बाद इंटीजर आता है। ये आपको बता रहा हूँ बेसिक आइडिया, ये आपको पता है ऑलरेडी, इसलिए वैसे के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। इंटीजर मतलब जिसके अंदर आपको मुस्बित और मनफी दोनों नंबर देखने को मिलते हैं। उसके बाद में रैशनल नंबर आता है। रैशनल नंबर मतलब बताता हूँ मैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई है किसको हम क्या कहते हैं। और फिर उसके बाद में रैशनल नंबर, रैशनल नंबर को हम क्या कहते हैं, माकूल आदाद, इररैशनल नंबर, रैशनल नंबर, तो जिसके अंदर हम नंबर पॉइंट वाले लेते हैं। और फिर आता है इररैशनल नंबर, जिसके अंदर जो नंबर हमारे जैसे जज़र वाले आते हैं, जज़र दो, जज़र तीन वगैरह वगैरह। उसी तरह अगर हम बात करें आ, हमारे पास में जो नंबर होते हैं, जैसे पाई है, पाई की कीमत जो होती है ना 3.14 वगैरह वगैरह, इस तरीके से उसके डिजिट होते कंटिन्यू। तो ये सारे नंबर हमारे इररेशनल होते हैं। तो इन सारे नंबर के जितने भी हमारे पास सेट होते हैं, इनका जो सबको जमा करके एक साथ अगर कर दिया जाए तो हमारा नया सेट जो मिलता है उसे हम कहते हैं हकीकी आदाद। उस जो होता है सेट होता है, रियल नंबर का सेट होता है। तो उन सभी नंबर को एक साथ अगर कर दिया जाए तो हमें हकीकी आदाद मिल जाते हैं। और ये सारी चीज़ें आपने क्लास दसवीं क्लास तक के देखा है ऑलरेडी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं क्लास दसवीं तक के जो हमारे वीडियोस, इसके ऊपर भी वीडियोस लेक्चर आएंगे क्लास टेन तक के, के बेसिक, जिसमें आपको बताया जाएगा। इसके अंदर हम रियल नंबर किसे कहते हैं यहाँ पर बता सकते हैं, देख सकते हैं आप लोग। मुस्बित आदाद, मनफी आदाद। मुस्बित मतलब जमा वाले, मनफी मतलब वज़ा वाले। माकूल आदाद, रैशनल नंबर, गैर माकूल आदाद जिसमें मतलब पॉइंट वाले आ जाते हैं माकूल आदाद, गैर माकूल मतलब जज़र वाले हो गया या पाए हो गया, पाए आपको फेमस पता ही है। और कसरी आदाद, कसरी आदाद मतलब जो हमारे फ्रैक्शन फॉर्म में रहते हैं, जैसे एक बटे दो, तीन बटे दो, चार बटे दो वगैरह वगैरह। हकीकी आदाद की मिसालें हैं। दूसरे लफ्जों में हम कह सकते हैं कि कोई भी अदद हकीकी नंबर है सिवाय पेचीदा अदद के। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि कोई भी नंबर अगर आप लोगों कोई भी नंबर दुनिया का, वो हर नंबर क्या होता है आपका एक हकीकी अदद होता है, रियल नंबर होता है, वो रियल नंबर के सेट में आएगा, पेचीदा नंबर को छोड़कर। अब पेचीदा नंबर क्या हो गए वो भी हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। हकीकी नंबर जो होते हैं उनकी मिसालें यहाँ पर दी गई है, जैसे यहाँ पे यहाँ पर देख पा रहे हो वज़ा एक है, एक बटे दो है, एक पॉइंट सात पाँच है, उसके बाद जज़र दो है। तो ये हो गए हमारा रियल नंबर किसे कहते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसके बाद जो हम यहाँ पर देखेंगे, इसकी डेफिनेशन मैं आपको इंग्लिश में भी बताऊंगा।
उर्दू में भी बताया हूँ, इंग्लिश में भी। जैसे जो बच्चे इंग्लिश में जिसको आसानी से समझ में आता है उनके लिए मैंने यहाँ पर इंग्लिश की भी तारीफ दिया हो इसकी। जैसे रियल नंबर की क्या आदात को इंग्लिश में रियल नंबर कहते हैं, किसे कहते हैं, तो पॉजिटिव इंटीजर मुस्बित यहाँ पर हमने लिया है, positive integer, negative integer, irrational number है, रैशनल नंबर भी इंक्लूड कर सकते हैं आप इसमें, आ, वैसे आगे सारे रैशनल नंबर में, और फ्रैक्शन, सभी ये जो है किसके एग्जाम्पल्स है, रियल नंबर के एग्जाम्पल है। और हम दूसरे लफ्जों में ऐसा कह सकते हैं, in other words we can say that, और हम दूसरे लफ्जों में ऐसा कह सकते हैं we can say that any number, कोई भी नंबर जो है वो क्या बनता है, इज ए रियल नंबर, वो एक रियल नंबर होता है, एक्सेप्ट छोड़कर किसको, कॉम्प्लेक्स नंबर को। Example of real number include, तो एग्जाम्पल कौन से कौन से है रियल नंबर के, वहां पर यहाँ पर लिए हैं हमने, वजा एक है, एक बटे दो है, वन पॉइंट सेवन फाइव है, रूट टू है, और ये सारी नंबर। तो ये वाली सारी चीज़ें हम यहाँ पर ले चुके हैं। अब जैसे आप यहाँ पर देख पाएंगे, इन जनरल हम यहाँ कह सकते हैं real number constitute the union of all rational number and irrational number, any real number can be plotted on the number line. अब यहाँ पर ही जो हम लेक्चर ले रहे हैं ना बच्चों, इस बात का ख्याल रखें, ये आप ये मत सोचेगा सर हमारा मैथ्स तो है नहीं तो हम आपके लेक्चर छोड़ दे रहे, नहीं, गलती मत कीजिएगा ये बिल्कुल भी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हम लेक्चर ले रहे हैं ये आपके फर्स्ट टर्म से पहले के लेक्चर रहेंगे। मतलब हम कह सकते हैं जैसे आप क्लास 11 में जाओगे तो क्लास 11 में जाने के बाद आपको वहाँ पर जो है फर्स्ट टर्म तक के मैथ्स कंपलसरी होता है, यानी आपको फर्स्ट टर्म अगर देना है तो आपको जो है मैथ्स वहाँ तक के तो पढ़ना ही पड़ेगा। बहुत सारे कॉलेजेस में ऐसा होता है, बहुत सारे कॉलेजेस में क्या करते हैं कि फर्स्ट टर्म तक के उनको मैथ्स कंपलसरी होता है, यानी वो मैथ्स वहाँ नहीं छोड़ सकते, पढ़ना है, एग्जाम भी देना ही है उनको फर्स्ट टर्म की। तो आप लोगों को मैं यहाँ पर बता देता हूँ, ये जितने भी टॉपिक हम यहाँ पर देख रहे हैं वो सारे फर्स्ट टर्म के टॉपिक है, तो ये तो सभी को पढ़ना ही है। आप ये छोड़ सोच कर चल ही नहीं सकते कि सर हमें छोड़ देंगे, नहीं, छोड़िएगा मत इसको, एग्जाम देना है आपको इसकी। और हो सकता है कि फर्स्ट टर्म के सिलेबस में आपके कॉलेज वाले भी ये चैप्टर्स आपको डाले, मैंने वही चैप्टर यहाँ पर लेने वाला हूँ, खासतौर से लूंगा तो आ, आ, दूसरे चैप्टर भी, लेकिन खासतौर से वो चैप्टर के ऊपर पूरा फोकस रहेगा जो फर्स्ट टर्म के अंदर आपको आने वाले हैं। तो फर्स्ट टर्म के चैप्टर यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर इंग्लिश उर्दू और दोनों मीडियम वाले इनको लेक्चर्स को अटेंड कर सकते हैं, क्योंकि इंग्लिश वालों की इंग्लिश की डेफिनेशन है, उर्दू वालों के लिए उर्दू की डेफिनेशन है। अब आते हैं हम नीचे, रियल नंबर सिस्टम का चार्ट बता देता हूँ आपको। अब देखिए रियल नंबर जो हमारे पास में है उसका मैंने यहाँ पर चार्ट दे रखा हो। रियल नंबर कौन से कौन से है, तो रियल नंबर को कैपिटल आर से जाहिर करते हैं, इसको दो पार्ट में बांट दिया है, एक होता है रैशनल नंबर और दूसरा होता है इररैशनल नंबर। रैशनल नंबर को उर्दू में कहते हैं माकूल नंबर, माकूल आदाद, और इसे गैर माकूल आदाद। तो रैशनल नंबर को क्यू से जाहिर करते हैं, इसे क्यू सी से जाहिर करते हैं, वो अभी हम स्किप करते हैं उसको। फिर उसके बाद में रैशनल को यहाँ पर दो टाइप्स में रख दिया है, पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव इंटीजर होते हैं, यानी नॉन इंटीजर रैशनल नंबर भी होते हैं, इंटीजर भी होते हैं। उसके बाद में इंटीजर जो होते हैं हमारे जेड के अंदर कौन से नंबर आते हैं, पॉजिटिव भी आते हैं, नेगेटिव भी आते हैं।
उसके बाद में होल नंबर कौन से होते हैं, जिसमें क्या होता है नंबर ज़ीरो भी इंक्लूड होता है, फिर उसको अलग बांटा तो नेचुरल नंबर अलग है, ज़ीरो अलग है। तो ये आपको ऑलरेडी पता है। यहाँ पर ये मैंने जो चार्ट दिया हूँ ना, ये आपको ऑलरेडी पता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हमारी कॉम्प्लेक्स नंबर की डेफिनेशन की तरफ। तो जैसे मैंने आपको बताया हूँ, ये लेक्चर सभी लोग अटेंड कीजिए, इसको छोड़िएगा मत। और जो लोग इंटरेस्टेड है ऑफलाइन वगैरह में जो आकर बैठना चाहते हैं मेरे पास में, जैसे ये लेक्चर मैं ले रहा हूँ ऑनलाइन में, वैसे ऑफलाइन में भी मैं आपको पढ़ाऊँगा। अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप आ जाइए, बिल्कुल ऑफलाइन में भी ये सारी चीज़ें आपको ऐसे ही और भी अच्छा देखने को मिलेगा लाइव, क्योंकि जब स्क्रीन के ऊपर आप खुद देखोगे तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। क्योंकि ये तो सिर्फ ऐसा समझ के चलिए मैं आपको लेक्चर रिकॉर्ड करके ये बता रहा हूँ, लेकिन जो बच्चे अमरावती शहर के अंदर है, जो बच्चे अमरावती शहर के अंदर है और चाहते हैं कि उनको ये सारी चीज़ें लाइव ऑफलाइन में सीखने को मिल जाए स्क्रीन के ऊपर और अच्छे से क्वालिटी के अंदर, तो आप बिल्कुल यहाँ पर आ सकते हैं मेरे पास में, आ, मतलब ऑफलाइन पढ़ने के लिए आ सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें ऑफलाइन में भी पढ़ा कर दी जाएगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉम्प्लेक्स और नंबर जो है, मैंने लेक्चर जब शुरू किया हूँ उसी वक्त में अपने नंबर इधर साइड में दोनों भी नंबर दे दिया था आपके पास में, मेरे वो नंबर भी दोनों भी सेव करके रखिएगा। नंबर वैसे यहाँ पर भी है मेरा, छोटा सा दिखाई दे रहा होगा आपको। कॉम्प्लेक्स नंबर यानी पेचीदा अदद को क्या होता है, किस तरीके से हम उसको जाहिर करते हैं, समझ के चलिएगा यहाँ पर। Complex number, complex number numbers वो आदाद है जिसको हम उर्दू में पेचीदा आदाद कह सकते हैं, इंग्लिश में कॉम्प्लेक्स कह सकते हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर पेचीदा आदाद वो आदाद है जो ए जमा आई बी की शक्ल में जाहिर होते हैं, जहां ए बी जो है वो हकीकी नंबर्स होते हैं और आई एक ख्याली नंबर होता है जिसे आयोटा कहते हैं। आपको समझाता हूं मैं सबसे पहले, यहाँ देखो, मैं अब यहाँ पर आपको बताता हूँ। रियल नंबर तो हमने अभी देखा है, डेफिनेशन उसकी बताया है, और दसवीं तक के आप वो देखते आए हैं, वो हमने एक बेसिक रिवाइज किया है, रिवीजन किया है किसका, रियल नंबर का। रियल नंबर यानी जो हकीकी आदाद होते हैं वो क्लास टेन तक के आप लोगों ने ऑलरेडी देख चुके हैं। अभी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कॉम्प्लेक्स नंबर की। कॉम्प्लेक्स नंबर यानी पेचीदा आदाद क्या होते हैं। देखो दुनिया के अंदर जो है ना, तो दो टाइप्स के नंबर हमें देखने को मिल जाते हैं, रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर। ठीक है, एक होता है रियल और एक होता है इमेजिनरी। रियल किसे कहते हैं? रियल कहते हैं जो हकीकी है, रियल होते हैं, जिसको हम नाम में इसका मीनिंग है इसका। और इमेजिनरी मतलब तसव्वुर जिसको हम करते हैं, जो ख्याली होते हैं, जिसको हम सिर्फ ख्याल कर सकते हैं, जिसका तसव्वुर कर सकते हैं। जैसे अगर आपको मैं बोलूँ एक्स एक्सिस, एक्स महवर और वाई महवर बनाइए, तो आप क्या करोगे? अगर एक्स महवर बनाना है तो ज़मीन के ऊपर आप ऐसे मतलब एक्स महवर कैसे लेते हैं, इस तरीके से ले सकते हैं, यानी एक्स महवर के ऊपर मैं चल सकता हूँ, है ना। एक्स महवर के ऊपर मैं ऐसे चल सकता हूँ, इस तरीके से इधर जा सकता हूँ, उसके पीछे साइड में जा सकता हूँ। और वैसे ही वाई महवर कैसे बनाया जाता है ये भी आपको पता है। वाई महवर जो है ऐसा वर्टिकल यानी खड़ा होता है।
अब वाई महवर जो हम यहाँ पर बनाते हैं ना, ये हमारे तसव्वुर में रहता है, क्योंकि अगर मैं आपको बोलूँ एक हवा में ऐसे वाई महवर बनाइए और उसके ऊपर चलिए, तो हमारे लिए ये पॉसिबल नहीं है। हमें पता है कि वाई महवर ऐसा होता है और उसके ऊपर भी हम नंबर लेते हैं एक दो तीन चार पाँच, आप तरसीम बनाते हैं जब आपको पता है ये सारी चीज़ें। लेकिन वो वाई महवर जो हम वहाँ पर लेते हैं ना, वो किस तरीके से होता है, एक इमेजिनरी हम उसको कह सकते हैं, नंबर्स वहाँ पर लेते हैं हम। उसी तरह सेम सिस्टम यहाँ पर भी है, रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर। रियल नंबर जो रियल लाइन होती है वो हमारी ऐसा समझ के चलिए जो ज़मीन है जिसके ऊपर हम चल रहे हैं वो रियल है हमारे लिए। इमेजिनरी वो हो गया जो हमारे इस तरीके से वर्टिकल है, जिसको हम देख तो नहीं सकते हैं लेकिन इमेजिन करते हैं, तसव्वुर कर सकते हैं, उसी को हम ख्याली भी कहते हैं। तो जो कॉम्प्लेक्स नंबर हमें मिलता है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर जो है वो इस तरीके से मिलता है कि वो रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर दोनों को मिलाकर, ठीक है, दोनों का मजमुआ करके जमा करके, यानी जो हमारा हकीकी आदाद होता है वो और जो ख्याली नंबर होता है वो, उन दोनों का जो मजमुआ होता है, उन दोनों को मिलाने के बाद एक नया नंबर हमें मिलकर आता है जिसे हम कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर, पेचीदा आदाद। तो इसकी शक्ल कैसे होती है ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो है अब कैसे पता चलेगा कि भाई एक नंबर है जो रियल नंबर है और दूसरा एक ख्याली नंबर है, ये कैसा पता चलेगा कि नंबर में रियल कौन सा है, ख्याली कैसा है, दोनों में फ़र्क तो करना पड़ेगा ना। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, रियल नंबर को तो हम जैसे नंबर लिखते हैं वैसे के वैसे लिख सकते हैं, लेकिन जो इमेजिनरी नंबर होते हैं, ख्याली नंबर, उनके आगे हम क्या करते हैं, आई लगा देते हैं। आई लगाने से क्या होता है कि हमें फ़र्क पता चलता है कि कौन सा नंबर हमारा किस तरीके का है। तो जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर होता है ना, वो इस शक्ल में होता है, ए जमा आई बी की शक्ल में। यानी ए जो होता है इधर का जो पहला वाला पार्ट होता है इसका, वो होता है हमारा रियल नंबर, और आई बी ये जो देख पा रहे हो आप जमा के बाद में, ये होता है हमारा इमेजिनरी नंबर, ख्याली नंबर। इसके बाद में जो आई लगा है इसका मतलब ही है इमेजिनरी के लिए आई यूज किया गया है। तो यहाँ पर इसका नाम आयोटा होता है, वो बताता हूँ हमें क्या होता है। तो ये जो है यहाँ पर इसको हमने इस तरीके से एक्सप्रेस किया, ए जमा आई बी, ए जो है इधर का रियल पार्ट है, आई बी जो है वो इमेजिनरी पार्ट है। तो यहाँ पर हमने यही बोला है कॉम्प्लेक्स नंबर जो है वो किस तरीके से होते हैं, ए जमा आई बी की शक्ल में जाहिर होते हैं, जहाँ ए बी जो है ये तो हकीकी आदत है। देखो एक बात का ख्याल रखना, ए और बी ये हकीकी आदत है, लेकिन आई और बी को मिलाकर, आई और बी को मिलाकर आपको इमेजिनरी यानी ख्याली अदद मिलेगा। बी से अगर, अगर अकेला बी ले रहे हो तो अकेला बी जो है वो आपका रियल नंबर है, लेकिन बी के साथ में अगर आई को चिपका दे रहे हो, यानी आई अटैच करके ले रहे हो उसके साथ, वो इमेजिनरी नंबर है, हकीकी है। जहां यहाँ पर हम कह सकते हैं, और आई एक ख्याली नंबर होता है जिसे आयोटा, ये ग्रीक में कहते हैं इसको आयोटा, आयोटा कहते हैं। तो हम आयोटा नहीं आई ही हम उसको बोलेंगे। आई की जो कीमत होती है ना, आई की जो कीमत होती है वो होती है आई बराबर जजर में वजा एक।
आई की जो कीमत होती है वो क्या होती है, आई बराबर जज़र में वज़ा एक। और भी मैं आपको बताता हूँ, नीचे भी हमने लिया है इसके बारे में। आई की कीमत अगर इसका आप मुरब्बा कर दोगे तो जाहिर सी बात है आई का, आई की कुव्वत दो क्या हो जाएगा, जज़र खट जाएगा, तो आई की कुव्वत दो की कीमत होती है वज़ा एक। तो इस तरीके से हम ले सकते हैं आई बराबर जज़र वज़ा एक की कद्र। मिसाल के तौर पर दो जमा तीन आई, यहाँ पर देख पा रहे हो आप, ये जो दो है इधर का, ये इसका रियल पार्ट हो गया, यानी इसका ये हकीकी पार्ट, हकीकी इसका पार्ट है, हिस्सा है, हकीकी हिस्सा है, और ये वाला जो है इसका ख्याली हिस्सा है, इसको हम कह सकते हैं ये रियल पार्ट है और ये इमेजिनरी पार्ट है। एक पेचीदा नंबर है जहां दो एक हकीकी नंबर है जिसे हम रियल आर ई से शॉर्ट में जाहिर करते हैं, यानी रियल पार्ट ऑफ जेड हम इस तरीके से कहेंगे, आर ई से जाहिर करते हैं। और तीन आई जो दिख रहे हैं यहाँ पर, थ्री आई मिलाकर बोला हो, जैसे थ्री आई, आई के साथ में अगर थ्री ले रहे हो वो इमेजिनरी नंबर बनेगा, एक ख्याली नंबर है, I am है। हकीकी नंबर और ख्याली नंबर दोनों का मजमुआ एक पेचीदा अदद होता है। ग्रीन कलर में मैंने यहाँ पर दिया हुआ आपको, यानी अगर हकीकी नंबर और ख्याली नंबर दोनों को मर्ज करोगे तो आपको क्या मिलेगा, एक कॉम्प्लेक्स नंबर यहाँ पर मिल जाएगा, हकीकी अदद मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसकी तारीफ यहाँ पर मैंने अपने हैंड रिटन हाथों से भी मतलब लिखा हूँ यहाँ पर, इसकी कुछ वर्ड जो है स्टैंडर्ड है और मतलब प्रिंटेड फॉर्म में है या कह सकते हैं टाइप किया हुआ हूँ और कुछ लिखा हूँ, दोनों भी तरीके से यहाँ पर है। तारीफ कैसे कह सकते हैं, जनरली हम क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर को z से जाहिर करते हैं। Z बराबर a जमा आई बी, ये हमारा क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। Z जमा, z बराबर a जमा आई बी की शक्ल का नंबर पेचीदा अदद कहलाता है। शॉर्ट में डेफिनेशन बॉक्स में जो लिया हो ना, शॉर्ट में जो हम कह सकते हैं शॉर्ट नोट्स, उसको इस तरीके से मैंने बनाया हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। तो z बराबर a जमा आई बी की शक्ल में जो नंबर दिख रहा है यहाँ पर एक पेचीदा नंबर है, पेचीदा अदद कहलाता है, जहाँ a और b हकीकी आदाद है। और मैंने आपको बताया हूँ आई की जो कीमत है यहाँ पर वो क्या है, जज़र वज़ा एक, दोनों साइड जज़र, दोनों का मुरब्बा कर दोगे अगर तो आई की कुव्वत दो हो जाएगा, इधर अगर स्क्वायर करोगे मुरब्बा करोगे तो आई कुव्वत दो हो जाएगा और यहाँ का जज़र कुव्वत दो से कैंसिल हो जाएगा, वज़ा एक बचेगा। तो बॉक्स के अंदर मैंने इसकी तारीफ दिया हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर यही मैंने इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए भी डेफिनेशन लिया हूँ, याद रखिएगा। आ, इसका मतलब आप उर्दू वालों के लिए नहीं है, ऐसा नहीं है, उर्दू वाले भी देखिए, उर्दू वाले मीनिंग समझ लीजिए इसका। जो इंग्लिश में समझोगे उर्दू में शायद उतना अच्छा नहीं समझ पाओगे, लेकिन जो इंग्लिश वाला होता है ना वो बहुत अच्छा कंटेंट होता है, इसलिए इसको जरूर देखा करो जो इंग्लिश का पार्ट होता है। कॉम्प्लेक्स नंबर, अब जो मैं बोलता हूँ और जो मैं समझाता हूँ आपको, मेरे जुमलों को बहुत अच्छे से सुना करो उर्दू वाले खासतौर से, क्योंकि जो इंग्लिश का मैं बता रहा हूँ आपको ऐसा समझ लीजिए इंग्लिश उर्दू एक साथ दोनों भी एक ही साथ पढ़ने को मिल रहा है। हो सकता है कि आपको यहाँ पर ही उर्दू के अंदर ही यानी बारहवीं तक के ही आपके इंग्लिश मीडियम के कंसेप्ट भी स्ट्रांग हो जाए, क्योंकि जाहिर सी बात है आपको बारहवीं के बाद में जो है इंग्लिश मीडियम ही रहना है, उर्दू मीडियम तो वहाँ पर आना नहीं है। तो इंग्लिश मीडियम जब वहाँ पर रहेगा तो अभी से आपके ये कंसेप्ट क्लियर होते हुए चलेंगे।
Complex number, a number of the form, ऐसा नंबर जो है, देखो एक नंबर जो इस शक्ल में होता है, फॉर्म मतलब शक्ल, ए जमा आई बी वेयर, जहाँ ए बी जो है वो रियल, यहाँ पर ऐसे लिया गया है इसको, ए बी जो है आर के अंदर आते हैं, इस सिंबल का, इस अलामत का मतलब होता है बिलोंग्स, इसको कहते हैं, यानी इसके अंदर है। रियल नंबर, आर का मतलब है रियल, हकीकी आदत है। ए बी ऐसे कह रहा है ये, ए बी जो है हकीकी हकीकी आदत है। आई की जो कीमत होती है जज़र वज़ा एक होती है, जिसको अगर कुव्वत दो कर दिया जाए तो इसका जज़र कैंसिल हो जाएगा, वज़ा एक बचेगा। कॉल्ड कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर, इसे हम क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। और इसे आमतौर पर हम किससे जाहिर करते हैं, जेड से जाहिर करते हैं। That is z is equal to a जमा आई बी, यानी हम यहाँ कह सकते हैं कि z बराबर जो होता है वो a जमा आई बी की शक्ल में है, a b जो है r में है और i की कीमत ये है। यानी इतनी डेफिनेशन को उसने एक लाइन के अंदर इस तरीके से आपको शॉर्ट में बताया। Here a is called the real part of z, यहाँ पर जो a है उसको क्या कह रहा है, रियल पार्ट, ख्याल इसका हकीकी हिस्सा किसका, z का, z बराबर लिया है ना हमने, ये z जो है इस तरीके से बोला है, ये z बराबर a जमा आई बी है ना उसके लिए। तो z का जो है a क्या है, हकीकी पार्ट है, जबकि जो बी वाला पार्ट है इसका वो उसे हम और इसको कहते दिखाते कैसे, ये भी बताया है z and it is denoted by real part of z, इसको शॉर्ट में ऐसे लिखते हैं, आर ई ऑफ z भी कहते हैं इसको और आर ऑफ z भी कहते हैं। B is called imaginary part, यानी बी वाला जो हिस्सा है वो हमारा क्या है, इमेजिनरी पार्ट की तरफ आता है, जिस किसका, z का, और इसको हम I am of z से भी दिखाते हैं और आई ऑफ z से भी दिखाते हैं। मीनिंग दोनों का याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इमेजिनरी नंबर यानी जो ख्याली नंबर हमारे हैं, तसव्वुरी या ख्याली नंबर, उसको हम और कैसे दिखा सकते हैं, यहाँ पर भी मैंने बताया हुआ आपको। Imaginary number, a number of the form B I, यानी सिर्फ आई के साथ में एक नंबर दिख रहा है, कोई भी नंबर हो सकता है, जहां बी एक रियल नंबर है और बी जो है जीरो नहीं है, तो और आई की कीमत क्या है, जज़र एक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, इमेजिनरी नंबर कहते हैं। उर्दू में क्या कहते हैं, ख्याली नंबर और तसव्वुरी अदद या ख्याली अदद, यहाँ पर दिया हुआ है ये उर्दू में लिखा हुआ। एग्जाम्पल के लिए जज़र वज़ा 25, ये आपका जज़र में जितने भी नंबर आते हैं जो वज़ा की शक्ल में हो, ठीक है, जज़र के अंदर आने वाला नंबर अगर आपको वज़ा की शक्ल में आ रहा है तो वो हमारा इमेजिनरी नंबर बनता है। मैं यहाँ पर कुव्वतों की शक्ल इस तरीके से सिर्फ आपको मैंने क्या बोला हूँ, जज़र में आने वाला कोई ऐसा कोई भी नंबर ले लो जो वज़ा के साथ में आया है तो आपका इमेजिनरी नंबर बनता है। इमेजिनरी नंबर जज़र वज़ा 25 जो है 5 आई लिख सकते हैं आप उसको, क्योंकि 25 का 5 बाहर निकल जाएगा और वज़ा एक जो अंदर फंसेगा उसको आई बच जाएगा, उसको आई कह सकते हैं। टू आई जो है वो एक इमेजिनरी नंबर है, दो बाय सात आई एक इमेजिनरी नंबर है, माइनस एलेवन ई टी सी, ये सब क्या है यहाँ पर मिसालें दिया हूँ मैंने। जैसे जज़र दो आई, आई बाहर है, जज़र के अंदर नहीं लिखना इसको, आई जो है वो हमेशा जज़र के बाहर लिखा जाएगा, वैसा ऐसा मत करना जज़र बनाया दो आई अंदर के अंदर ही लिख दिया, ऐसा नहीं किया जाता है। तो ये हमारा एक इमेजिनरी नंबर है, ये हमारा एक इमेजिनरी नंबर है, ये हमारा एक इमेजिनरी नंबर है। समझ में आया होगा, ये सारी चीज़ें जो है हमारी इमेजिनरी नंबर यानी तसव्वुरी यानी ख्याली नंबर कहलाती है। आगे बढ़ते हैं।
पेचीदा आदाद का जो हमारा सेट होता है उसको हम किससे जाहिर करते हैं, तो पेचीदा आदाद के सेट को सी से, कैपिटल सी से जाहिर करते हैं। और सी की जो इसकी तारीफ यानी शॉर्टकट में अगर लिखना चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं, सी बराबर, ये सेट है इसका, ये सिंबल जो दिख रहा है ना, हम इसे सेट कहते हैं। सी बराबर ब्रैकेट है ये, ए जमा आई बी, जहां ए बी क्या है, रियल नंबर से आई है। यहाँ पर भी वही डेफिनेशन लिखी गई है, मैंने इसको थोड़ा बड़ा करके लिखा हूँ, यहाँ पर वही है, ठीक है। यहाँ पर उसके मिसालें दी गई है, मिसालें जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, एक टेबल मैंने बनाया हूँ, चार्ट, यहाँ पर मतलब ये आपको चार्ट रेडीमेड बना बनाया मिला हुआ है, इसके अंदर आपको यहाँ पर जेड के लिए नंबर दिए गए हैं कुछ, उसमें रियल पार्ट कौन सा है, इमेजिनरी पार्ट कौन सा है, ये बताया गया है। जैसे ये जो सेट देख रहे हो, यहाँ पर कॉलम देख रहे हो, ये हमारा जो जुदूल है उसके अंदर आप देख पा रहे हो, ये जो है सुतून जेड के लिए है। जेड की कीमत यहाँ पर ये ए जमा आई बी है, यहाँ रियल पार्ट निकालना है, इमेजिनरी पार्ट निकालना है। देखो दो जमा चार आई, यहाँ पर भी वही है, दो जमा चार आई, तो रियल पार्ट निकालना है इसका, तो दो जो है इसका क्या है, रियल पार्ट है, और चार आई जो है, चार, चार आई नहीं, ठीक है, सिर्फ चार, इमेजिनरी पार्ट, रियल पार्ट बोले तो जो इधर वाला पार्ट है इसका, आई के साथ आने वाला इमेजिनरी पार्ट, तो ये जो है दो इसका रियल पार्ट है और फोर चार क्या है इसका इमेजिनरी पार्ट। तो ऐसे लिखोगे आप R E of Z I M of Z, तो रियल पार्ट दो हो गया चार। उसी तरह दूसरा नंबर देखो, यहाँ पर पाँच आई है। आप सोच रहे होंगे सर यहाँ पर सिंगल फाइव आई है, यहाँ पर तो रियल पार्ट वाले जैसी चीज़ दिखी नहीं रही है, तो उसको एडजस्ट करना पड़ेगा। कैसे एडजस्ट करना पड़ेगा, जीरो जमा पाँच आई की शक्ल में, क्योंकि यहाँ पर दिख रहा नहीं है ना, यहाँ पर जैसे दो जमा चार आई दिख रहा है, यानी आई वाला दिख रहा है, बगैर आई वाला नहीं दिख रहा है। आई वाला हमारा इमेजिनरी ख्याली नंबर होता है, जबकि जो आई के साथ नहीं आते हैं वो हकीकी आदाद होते हैं, रियल होते हैं। तो यहाँ पर तो हकीकी दिख ही नहीं रहा है, एडजस्ट करना पड़ेगा जीरो जमा पाँच आई की शक्ल में। अब मैं बोलूंगा आपको बताइए रियल पार्ट क्या है, तो रियल पार्ट जो है उसका जीरो बन गया और इमेजिनरी पार्ट क्या है, पाँच बनेगा। उसी तरह तीन वज़ा चार आई, आप सोचोगे सर यहाँ पर क्या करें, क्योंकि हमारा नंबर तो जमा की शक्ल में, तो जमा की शक्ल में तो टेंशन नहीं लेना, जैसा नंबर है वैसे लिख देना। तीन यहाँ पर इसका क्या होगा, रियल पार्ट होगा, और वज़ा चार जो है इसका, यानी वज़ा है ना, क्योंकि जमा आता है ना यहाँ, तो जमा तो दिख नहीं रहा है, तो क्या करेंगे फिर वज़ा चार लिख देना, तो वज़ा चार हमारा रियल नंबर है। देखो यहाँ पर पाँच जमा जज़र वज़ा सोलह है, तो ये क्या है, इसको पहले आप हल करोगे, जज़र में से सोलह, सोलह जज़र सोलह कितना होता है, चार होता है, तो चार बाहर निकला और वज़ा एक अंदर बचेगा, तो वज़ा एक का आई बन जाएगा, उसकी तारीफ ही है वो, ये आई बराबर जज़र वज़ा एक। तो यहाँ पर वो पाँच जमा चार आई लिखोगे आप, फिर इसको अलग करोगे तो पाँच क्या है, रियल है, और चार आई इसका इमेजिनरी है। वैसे सारे एग्जाम्पल यहाँ पर आप देखो, ये वाला एक नंबर ले लेता हूँ, ये तो आपको समझ में आ ही जाएगा, ये वाला देखो, ये भी बता देता हूँ। यहाँ पर दो जमा जज़र पाँच आई है, देखो मैंने जैसे बताया था आपको जज़र पाँच और आई जो है वो कहाँ है, ब्रैकेट के बाहर है, जज़र के बाहर है, जज़र के अंदर नहीं होना है। अगर जज़र के अंदर लिख दोगे सब गड़बड़ कर दोगे, गलत हो जाएगा वो। आई जो है जज़र के बाहर ही लेना है, तो दो जमा जज़र पाँच आई, जज़र पाँच, अभी देखो दो जो है ये रियल पार्ट है इसका, हकीकी अदद है इसका, और ये जो जज़र पाँच है वो उसका क्या है, इमेजिनरी पार्ट है, ख्याली हिस्सा है।
आप यहाँ पर वाला नंबर देखो, सात जमा जजर तीन, यहाँ पर देख पा रहे होगे आप सात जो है, अब यहाँ पर सोचोगे सर आपके यहाँ पर तो आई दिख ही नहीं रहा है इसके अंदर, तो फिर अगर आई इसके अंदर नहीं है इसका मतलब आई वाला हिस्सा इसका जीरो है, तो आपका एडजस्ट करना पड़ेगा। कैसे एडजस्ट करोगे, देखो सात जमा जजर तीन, तो ये आपका पूरा पूरा रियल पार्ट है, हकीकी हिस्सा में आ जाएगा, तो यहाँ तक के जमा जीरो आई करके एडजस्ट करिए हमने आई वाला पार्ट इसको, तो सात जमा जजर तीन जो है इसका ये रियल पार्ट हो गया और जीरो जो है इसका इमेजिनरी पार्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद हमारा सेकंड पार्ट है अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, यानी पेचीदा आदाद का अलजेब्रा। अलजेब्रा बोले तो क्या, दो नंबर अगर आपके पास में है कॉम्प्लेक्स नंबर, पेचीदा नंबर, तो उसकी जमा करना, मजमुआ करना, उनका सब्ट्रैक्शन करना, तफरीक करना, ज़रब करना, तकसीम करना, इसे हम कहते हैं अलजेब्रा। तो पहले हम क्या करेंगे, जमा देखेंगे इनकी। अगर हमारे पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर है, दो कोई भी दो नंबर है आपके पास में, addition of two complex number, यानी दो पेचीदा आदाद का जोड़, कैसे न करते हैं देख लेते हैं, समझ लीजिए। यहाँ पर एग्जाम्पल के साथ मैंने बताया, दो नीचे एग्जाम्पल भी लिया हो, पहले आप समझ लीजिए क्या करना होता है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास में z1 बराबर, मान लीजिए z1 बराबर a जमा ib है और z2 बराबर c जमा ib है। कोई दो पेचीदा आदाद है, ठीक है, एक आपके पास में ये पेचीदा आदाद हो गया, दूसरा ये पेचीदा आदाद हो गया। तब z1 और z2, यानी ये z1 और ये z2 को जब आप जोड़ोगे, z1 जमा z2 करोगे, तो इसको किस तरीके से लिख सकते हो आप, तो इस तरह देखा जाएगा a जमा b जमा, अभी इसको मैं आपको एग्जांपल नीचे बताता हूँ, ये तो आपको सिर्फ समझाने के लिए था, चलिए एग्जांपल से समझाऊंगा आपको क्लियर हो जाएगा। ये है हमारे उसका मिसाल, बहुत सिंपल है। दो कॉम्प्लेक्स नंबर को कैसे जोड़ा जाता है, देखो बहुत, दो कॉम्प्लेक्स नंबर को जोड़ना बहुत आसान है, जमा करना। क्या करना, उसका जो रियल पार्ट होता है, हकीकी हिस्सा जो होता है, उसको अलग जमा कर देना और इमेजिनरी वालों को अलग जमा कर देना, यानी रियल वालों को एक साथ कर देना और हकी जो इमेजिनरी वाले होते हैं उनकी जमा कर देना, बस काम खत्म। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो, एक एग्जांपल लिया हो z1 बराबर दो जमा तीन आई, दूसरा नंबर यहाँ लिया हो z2 बराबर चार जमा पाँच आई, एक नंबर ये वाला हो गया, दूसरा नंबर ये वाला हो गया, दो जमा तीन आई और चार जमा पाँच आई हमने यहाँ पर लिया है। अब मैं अगर बोल रहा हूँ आपको z1 और z2 दोनों को जमा कीजिए, तो कैसे करोगे आप, z1 बराबर z1 जमा z2 है ना, z1 जमा z2 करोगे, z1 जमा z2 जब करोगे तो किस तरीके से लिखोगे इसको, पहले आप क्या करोगे, ऐसे लिखोगे z1 जमा z2, z1 की जगह पर आप ये रखोगे दो जमा तीन आई, ये नंबर उठा के यहाँ रख दिया, z2 फिर <clears throat> फिर जमा लिखा, फिर z2 यहाँ से उठा के यहाँ पर रख दिया, ऐसी कैसी। क्या करना, रियल पार्ट को रियल पार्ट में जमा करना। जैसे ये real part red colour underline किया मैंने, रियल पार्ट, इसका रियल पार्ट दो है और इसका रियल पार्ट चार है, चार और दो छः, उसी तरह इमेजिनरी को इमेजिनरी में ऐड करना, ये इधर इसका इमेजिनरी तीन आई है, इसका इमेजिनरी पाँच आई है, तो तीन आई को पाँच में जमा करना, पाँच और तीन आठ, आपका जवाब हो गया। आई वालों को आई दे देना, तो जवाब हो जाएगा दो और चार, चार और छः और ये पाँच और तीन आठ, तो जवाब हो गया छः जमा आठ आई। तो ये हमारा इसका जवाब बन गया। तो ऐसे ही हम दो कॉम्प्लेक्स नंबर को, कोई भी दो कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐड कर सकते हैं। तो जैसे एडिशन होती है वैसे ही सेम सब्ट्रैक्शन भी होती है, तफरीक भी होती है इसकी। तो दो नंबर को आप ऐड किस तरीके से कर सकते हो, दो नंबर को सब्ट्रैक्ट कैसे कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इस लेक्चर में बताया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको ये बताया हूँ कि दो नंबर अगर आपके पास में ऐड करना है तो जैसे एडिशन है वैसे सब्ट्रैक्शन, जैसे दोनों जैसे रियल रियल वालों को ऐड कर दिए थे, एडिशन जब बोल रहा है मजमुआ करने के लिए बोल रहा है, तो जैसे हम दो नंबर की रियल रियल को ऐड कर रहे हैं, इमेजिनरी में इमेजिनरी को ऐड कर रहे हैं, वैसे सेम जब हम कॉम्प्लेक्स नंबर की सब्ट्रैक्शन करते हैं ना दो, तो क्या करते हैं, रियल में से रियल को सब्ट्रैक्ट करना, इमेजिनरी में से इमेजिनरी को, ऐसे हम करते हैं। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का रूल थोड़ा चेंज है, वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा। जैसे आप लोगों को बताया गया है, लेक्चर को आप अच्छे से देखिए और इसकी नोट्स खुद की आप अच्छे से बनाइए। इसकी जो नोट्स रहेगी PDF की शक्ल में, वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, जहाँ पर कमेंट सेक्शन है वहाँ पर मैं इसको, इसका जो लिंक होगा नोट्स का वहाँ पर लगाकर उसको PDF को पिन कर दूंगा, आप वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और एक बात, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उन सभी को मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए और मेरे वीडियो जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा एक यूट्यूब चैनल के साथ में मेरा एक ऐप भी है, Tauseef Sir ऐप। आगे आने वाला स्टडी मटेरियल जो है, हो सकता है आपको सभी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में नोट्स ना देखने को मिले, तो मेरे ऐप के अंदर भी जाकर वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। वहाँ पर वो सब कुछ एक फोल्डर के अंदर सिस्टमेटिक लगा हुआ रहेगा। वीडियोस के अंदर में भी तो आपको सेपरेट चेक करना पड़ेगा, वहाँ पर एक फोल्डर के अंदर सारी चीज़ें एक सिस्टमेटिक लगी हुई रहेंगी मेरे ऐप के अंदर। मेरे ऐप का नाम है Tauseef Sir, जो कि Google Play store के ऊपर है। जब आप ये वीडियो जब ये आप ये वीडियो देखोगे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो वहाँ से आपको नोट्स मिल जाएगी और नोट्स के अंदर ही मैंने सारी चीज़ें सिस्टमेटिक वहाँ पर बता रखा हूँ, तरीका वगैरह जो है मेरे ऐप को किस तरीके से देखना है वहाँ पर तरीका दे रखा हूँ। आपके फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, जितने भी आपके दोस्त हैं उनको बोलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और जितने भी आपके दोस्त दोस्त हैं जो ज्वाइन करना चाह रहे हैं ऑफलाइन के बारे में जैसे बताया हूँ शुरू में, अगर आप इंटरेस्टेड है ज्वाइन करना चाह रहे हैं, ऑफलाइन में आना चाह रहे हैं, ऑफलाइन सीखना चाह रहे हैं, तो आप ऑफलाइन में भी आ सकते हैं। जैसे खास तौर से ऑफलाइन जो है मैं अमरावती के जो बच्चे हैं उन लोगों के लिए है। ऑफलाइन जो मेरा यहाँ पर जो रहेगा वो ऑफलाइन अमरावती के बच्चों के लिए रहेगा, क्योंकि जो बाहर के अमरावती के बाहर के तो शायद उन लोगों का तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, वो तो ऑनलाइन ही उनको करना पड़ेगा। तो आप लोग यहाँ से ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। जिस तरह फिजिक्स यहाँ पर शुरू हो चुका है, Maths शुरू हो चुका है, केमिस्ट्री और बायोलॉजी भी जल्दी ही शुरू हो जाएगा। क्लास 11 का सिलेबस आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिलेगी। आप सारे लेक्चर्स देखिए अच्छे से। कुछ अगर प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम मीन्स अगर आपको कुछ पूछना रहा तो आप कमेंट सेक्शन में, आप इस वीडियो के जो भी वीडियो के अंदर आपको कुछ पूछना रहा तो उसी के कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल दीजिए।
अगर हमारा जब भी टाइम मिलता है, फुर्सत मिलती है, तो आप लोगों का आंसर देने की हम कोशिश करेंगे। नंबर मेरे आपको जो है मैंने शुरू में दे दिया हूँ, आप वहाँ से भी मेरा वहाँ पर दोनों नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है दोनों। कुछ भी अगर दिक्कत रही, कुछ पूछना रहा तो आप मुझे बिल्कुल बता सकते हैं। आज का लेक्चर यहाँ ख़त्म करते हैं। इसके बाद जो हम इसका कंटेंट लेकर आएंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और वो इसके आगे से रहेगा। इसके आगे के जो लेक्चर रहेंगे हमारा, उसमें दो नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर की मल्टीप्लिकेशन कैसे की जाती है, उसी तरह उनकी तकसीम यानी ज़रब कैसे की जाती है, तकसीम कैसे की जाती है, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। और ये चैप्टर के अंदर जो जो एग्जाम्पल होंगे, मिसालें होंगी क्लास 11 के ख़ास तौर से, उसके ऊपर से हम जो क्लास के अंदर टेक्स्ट बुक के अंदर मिसालें दी गई है उनको हल भी करेंगे। आप अपनी इसकी प्रॉपरली खुद की एक नोट्स बनाइए। अगर आपको कुछ पूछना रहा तो आप कमेंट सेक्शन में जाके या फिर मेरा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। व्हाट्सअप नंबर भी मेरे आपको दिए हुए हैं, वहाँ पर भी आप जाके मैसेज डालिएगा, कॉल ना करें तो बेहतर होगा, मैसेज डालिए सिर्फ, क्योंकि जब भी मुझे फ्री टाइम मिलेगा मैं उस टाइम में आप लोगों का कॉल मैसेज का रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा पूरी पूरी। कॉल अगर आप करते हैं और मैं अगर उस टाइम में बिजी रहा तो मैं आपका कॉल शायद रिसीव ना कर पाऊँ, इसलिए बेहतर यह है कि आप मुझे मैसेज डाल के छोड़ दीजिएगा, उसमें जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं आपका आंसर देने की कोशिश करूँ। तो यहाँ पर हम यहाँ इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं। स्टडी करते रहे। Best of.